कैबिनेट मीटिंग का पहला बड़ा फैसला आ गया है। इस कड़ी में ये बड़ी उम्मीद जगी है, एक बड़ा फैसला दिया है और इस उम्मीद को पूरा किया जाएगा।
आयुष्मान भारत स्कीम के तहत EPFO के PENSION होल्डर को फायदा देने के लिए लेबर मिनिस्ट्री इस पर चर्चा कर रही है। सूत्रों के मुताबिक लेबर मिनिस्ट्री इस स्कीम का फायदा योग्य सब्सक्राइबर्स को मिले, इसको लेकर हेल्थ मिनिस्ट्री से चर्चा कर रही है।
लोकसभा में कार्यवाही जारी है। आपको बता दें कि वित्त सचिव की अध्यक्षता में एक विशेष समिति के गठन का ऐलान कर दिया गया है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने लोकसभा में ये ऐलान किया है।
नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। EPS-95 पैंसठ लाख PENSION धारकों की PENSION को लेकर बहुत ही बड़ी खुशखबरी। सरकार के गठन के तुरंत बाद ही PENSIONERS को मिलने जा रहे हैं बहुत बड़ा तोहफा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आपकी PENSION को लेकर ही बहुत बड़ा फैसला लिया है और यहाँ पर आपकी PENSION धारकों को बहुत बड़े यानी शानदार सौगात देने जा रही है वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण। एक बार फिर से देखिए एक्शन में और नए बजट में मिलेगा आपको हायर PENSION के साथ ही EPS PENSION में बढ़ोतरी। तो क्या आपके लिए PENSION से जुड़ा नया फैसला होने वाला है? इसके अनुसार आपको आखिरी अब कितनी PENSION मिलेगी, कब आपके खाते में भुगतान किया जाएगा, तो बजट आखिरी कब जारी होने वाला है, इसके बारे में विस्तार से जानेंगे वीडियो में। आप सभी PENSION धारकों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो बिल्कुल ही आप ध्यान से देखते रहिएगा। EPS PENSION की बढ़ोतरी को लेकर कर्मचारियों को मिला बहुत बड़ा तोहफा, पैंसठ लाख PENSION के लिए आ चुकी है फाइनली बड़ी खुशखबरी। आज रात बारह बजे से आपकी PENSION को लेकर होने वाला है नया नियम लागू, जिसके अनुसार मिलेगी नई PENSION, साथ में मिलेंगे आपको नए नियम। तो कौन से PENSION धारक उनकी PENSION की बढ़ोतरी होगी और कितनी आखिर आपकी PENSION की राशि एक हजार रुपए की मिलती है उसमें बढ़ोतरी की जाएगी। तो आपकी हायर PENSION को लेकर भी EPFO का साथ में एक नया सर्कुलर बताया जा रहा है कि EPFO ने उच्च PENSION के लिए जारी किया सर्कुलर, जिसके बाद दो हज़ार चौदह के बाद ये PENSION से जुड़ा बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है। साथ ही दो हज़ार चार से पहले तथा बाद के रिटायर्ड कर्मचारी जो कि PENSION के भेदभाव को लेकर काफी लंबे समय से परेशानी का सामना कर रहे थे, तो उनके लिए भी रात भरी अपडेट आ चुकी है। तो इन तमाम महत्वपूर्ण जानकारी को एक एक करके वीडियो में आगे विस्तार से जानेंगे, तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा। चैनल पर पहली बार है और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर देना है, ताकि आपको ऐसी PENSION से जुड़ी और नई ताजा लेटेस्ट अपडेट देखने को मिलती रहे। तो चलिए जानते हैं आगे की जानकारी विस्तार से। तो EPS PENSION की बढ़ोतरी को लेकर बड़ी खबर आज लिस्ट हो गई जारी आपके लिए PENSION से जुड़ी। तो सुप्रीम कोर्ट ने भी फैसला सुनाया है आपकी PENSION को लेकर। तो यहाँ पर PENSION से जुड़ी अलग अलग मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बहुत बड़ी अपडेट मिली है, जिनमें से पहला PENSION आपकी हायर PENSION को लेकर अपडेट मिला है कि हायर PENSION आपकी कब मिलेगी आपको। तो यहाँ पर PENSION धारक उन्होंने आवेदन की प्रक्रिया काफी लंबे समय से जारी है और आवेदन की प्रक्रिया लंबित है और वैसे में अब आपको हायर PENSION मिलेगी कब, और हायर PENSION के साथ ही नियोक्ताओं को भी बहुत सारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। क्योंकि दो हज़ार चौदह में आपका PENSION संशोधन हुआ था, उसके बाद एक बार फिर से PENSION धारक वेतन लिमिट की संशोधन को लेकर मांग काफी लंबे समय से कर रहे थे, उनको लेकर सुप्रीम कोर्ट का क्या नया फैसला होने वाला है और EPFO का मौजूदा स्थिति क्या है PENSION को लेकर। PENSION की बढ़ोतरी के बारे में EPFO ने पहले सर्कुलर जारी किया था कि आपकी जो PENSION की राशि का जो वेतन लिमिट है उसमें संशोधन किया जाएगा, लेकिन नया वेतन लिमिट कितना लागू किया जाएगा जो PENSION धारकों ने मांग की उसके अनुसार क्या फैसला होने वाला है। और साथ ही केंद्रीय न्यासी बोर्ड सीबीटी का आपकी PENSION को लेकर बहुत बड़ा अर्जेंट अपडेट मिला है। तो इन तमाम महत्वपूर्ण अपडेट है उनको जानेंगे। साथ ही न्यूनतम मासिक PENSION की समस्या को लेकर NAC की टीम से मुलाकात हुई PENSION धारकों की और NAC की टीम ने जो आप सभी की PENSION को लेकर श्रम मंत्रालय से क्या समीक्षा की है, नोटिस जारी किया, उनको भी देखेंगे। तो आज दिन भर की छोटी बड़ी जो आपकी PENSION से जुड़ी खबरें हैं उनको आपको वीडियो में विस्तार से जानकारी इसके बारे में मिलेगी। सबसे पहले बात करते हैं आपकी न्यूनतम मासिक PENSION को लेकर क्या मौजूदा स्थिति होने वाली है, PENSION की बढ़ोतरी को लेकर बात करें। न्यूनतम मासिक PENSION जो एक हजार रुपए की मिलती है उसकी समीक्षा करने की मांग लंबित है, जो इनकी समीक्षा को लेकर जैसे कि 2014 में आपकी PENSION को यह लिमिट था, जैसे कि संशोधन करने के बाद तय किया था, और पेंशन और ट्रेड यूनियन ने उन्होंने कम से कम PENSION दुगना करने की भी मांग की है, तो कहीं नौगुना करने को लेकर भी अपडेट मिल रही है। तो वैसे में अभी आपको बता दें कि कोर्ट का और सरकार का, केंद्र सरकार का, EPFO का इसको लेकर क्या फैसला होने वाला है। तो यहाँ पर साफ लिखा गया कि लेकिन अभी तक केंद्र सरकार ने इस प्रस्ताव को सहमति नहीं दी, यानी कि केंद्र सरकार ने इसको लेकर अभी सहमति नहीं दी। अब बजट के अंदर उम्मीदें की जा रही है PENSION धारकों की PENSION को लेकर कि आप सभी को जो काफी लंबे समय का लंबित फैसला है, जो PENSION की बढ़ोतरी का, उसको लेकर राहत मिलने की उम्मीद की जा रही है। तो नई सरकार के गठन के बाद वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जब जून के अंत में बजट पेश करेगी तब PENSION भोगी को बड़ी भी PENSION का तोहफा दिया जा सकता है। तो इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिए गए हायर PENSION के फैसले पर भी अच्छी खबर आपको देखने को मिलेगी। तो वैसे में इस तरह की आपकी EPS न्यूनतम मासिक PENSION को लेकर जानकारी बताई जा रही है। तो EPFO को क्या है भविष्य में चुनौती और EPFO ने हायर PENSION का प्रस्ताव लंबित था उसको लेकर क्या कारण बताया कि आखिर यह लंबित प्रस्ताव क्यों है। EPFO को स्टाफ की कमी का सामना करना पड़ रहा है और नौ हजार रिक्तियों में से चार हजार हाल ही में रिक्ति भरे गए थे। हरिभजन सिंह सिद्धू ट्रेड यूनियन ने हिंदू महासभा के महासचिव का कहना कि अधिकारियों पर बहुत अधिक बोझ है, मौजूदा स्टाफ के पास इतनी अधिक आवेदनों की जो जाँच करने का समय नहीं है, या वैसे कि जो आवेदन हायर PENSION को लेकर करें उनकी जाँच करने के लिए EPFO के पास समय नहीं है। बहुत यानी कि अधिक यानी कि आवेदन प्राप्त हुए हैं, लेकिन जो स्टाफ की वहां पर कमी बताई गई है। तो वैसे में इस तरह का EPFO ने कहा है। तो केंद्रीय न्यासी बोर्ड सीबीटी ने आपकी PENSION को लेकर आखिर क्या समीक्षा की है और आखिर आपको अब मिनिमम PENSION को लेकर जो PENSION धारक हैं उन्होंने सीबीटी से मांग करने बाद सीबीटी ने क्या नया फैसला आपके लिए रात भरी अपडेट जारी किया है। तो सीबीटी जो कि EPFO का एक सर्वोच्च निर्णय लेने वाला निकाय होता है और इसकी अध्यक्षता केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव करते हैं। तो उन्होंने नियमित रूप से इस फैसले के क्रियान्वयन की समीक्षा की है और एक रिपोर्ट में EPFO ने कहा है कि इस कार्य के विभिन्न आयाम होते हैं, जैसा कि इस तथ्य भी शामिल है जिसमें कि कर्मचारी PENSION नियोक्ता ने आवश्यक विवरण और स्पष्टीकरण प्रदान करने के लिए अतिरिक्त समय भी मांगा है। तो वैसे में आपकी PENSION को लेकर सीबीटी का इस तरह का फैसला होने वाला है। फिलहाल ये PENSION से जुड़ा मामला लंबित है, जिसको लेकर आइए पूरी विस्तार से जानकारी जानते हैं कि आखिर क्या होने वाला है। तो EPFO की मौजूदा स्थिति जो PENSION से जुड़ी हो या फिर हायर PENSION से जुड़ी हो क्या होने वाली है। तो EPFO ने उच्च PENSION के लिए आवेदन प्रक्रिया को समझाने के लिए कई परिपत्र भी जारी किए हैं। समय सीमा को कई बार बढ़ाया गया है। एक्टूरियल जो अभ्यास भी चल रहा है और ताकि उच्च PENSION के प्रभाव का आकलन किया जा सके। EPFO सुप्रीम कोर्ट के फैसले के कार्यान्वयन को तेज करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन इसमें EPS को भी नुकसान हो सकता है। तो वैसे में जो PENSION धारकों की PENSION को लेकर प्रक्रिया लंबित है, दो हज़ार चौदह का जो संशोधन हुआ था PENSION को लेकर, उसके बाद फिर से विवाद जो कि काफी लंबे समय से PENSION धारकों के द्वारा बना हुआ है कि पंद्रह हजार रुपए के वेतन लिमिट को या तो सरकार खत्म करे और या तो वेतन लिमिट में बढ़ोतरी की जाए, बीस हजार रुपए किया जाए, इक्कीस हजार रुपए किया जाए। तो वैसे में EPFO ने इस वेतन लिमिट को लेकर कितना लागू किया जाएगा, तो वैसे में अभी तक यह फैसला नहीं किया है कि नया वेतन लिमिट फिक्स कितना लागू किया जाएगा। PENSION धारक मांग करे कि बीस हजार रुपए या पच्चीस हजार रुपए का मूल वेतन लागू किया जाए, लेकिन EPFO ने अभी तक यानी कि आधिकारिक ऐलान नहीं किया है।
तो आपकी EPS Pension को लेकर इस प्रकार की छोटी बड़ी ताजा अपडेट होने वाली। अगली बड़ी अपडेट आ रही है उत्तर प्रदेश के कर्मचारियों के लिए। लोकसभा चुनाव के नतीजों के आने के बाद ही बदलता है सरकार का मूड। तो सरकार का क्या बदल रहा है मूड? तो जिसमें कि कोर्ट के फैसले के बाद ही उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार कोर्ट के आदेशों को नहीं मानती थी, लेकिन अब लोकसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद योगी सरकार का मूड बदल गया है। अब तीस जून और इकतीस दिसंबर को रिटायर्ड PENSION भोगियों को एक इंक्रीमेंट का फायदा दिया जाएगा। तो ये केवल PENSION धारक उनके लाभ के लिए मिलेगा फायदा। तो बता दूं कि इस इंक्रीमेंट का फायदा केवल PENSION लाभ के लिए दिया जाएगा, बाकी अन्य लाभ जैसे कि ग्रेचुटी, अवकाश, नकदीकरण इत्यादि के लिए इस इंक्रीमेंट का फायदा नहीं मिलने वाला है। रिटायरमेंट के समय PENSION भोगियों का जो अंतिम बेसिक पे था उसमें एक इंक्रीमेंट जोड़कर उनकी जो नई बेसिक तय की जाएगी, इस नई बेसिक के ऊपर महंगाई भत्ते का भुगतान किया जाएगा। केंद्र सरकार केवल कोर्ट के यानी कि केस वालों को ही देती है इसका फायदा। तो हर बार सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट अपने फैसले में कह चुके हैं कि तीस जून या इकतीस दिसंबर की डेट में जितने भी रिटायर्ड कर्मचारी हैं सभी को एक इंक्रीमेंट का फायदा दिया जाएगा। लेकिन केंद्र सरकार हो या फिर राज्य सरकार, इसका फायदा केवल कोर्ट में जीतकर जो कर्मचारी आते हैं उनको ही देता है। तो वैसे में केंद्र सरकार ने अभी तक इसको लेकर कोई भी सर्वमान्य आदेश जारी नहीं किया है। तो इन राज्यों में मिलता है इस प्रकार का इंक्रीमेंट का फायदा। तो महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ की एकमात्र ऐसे राज्य हैं जो कि तीस जून को रिटायर्ड सभी कर्मचारियों को इसका फायदा देते हैं। तो औरंगाबाद हाईकोर्ट के फैसले के बाद महाराष्ट्र राज्य के सभी कर्मचारियों को इसका फायदा देती हैं। तो वहीं पे छत्तीसगढ़ राज्य भी सभी कर्मचारियों को इसका फायदा देती हैं। लेकिन बाकी अन्य राज्य जैसे कि राजस्थान, मध्य प्रदेश केवल कोर्ट के केस वालों को ही एक इंक्रीमेंट का फायदा देते हैं। यहाँ तक कि केंद्र सरकार भी केवल कोर्ट केस वालों को इसका इनकी फायदा देती है। उत्तर प्रदेश बना यह तीसरा राज्य, तो अब उत्तर प्रदेश भी एक ऐसा राज्य हो गया जहाँ पर सभी कर्मचारियों को इसका फायदा मिलने वाला है। तो हालांकि अब इसको लेकर कोई सर्कुलर जारी नहीं किया गया है, केवल कैबिनेट बैठक में यह फैसला लिया गया है कि अब आगे सर्कुलर जो आपकी PENSION को लेकर होगा, जो सर्कुलर उसके आने के बाद ही पता चलेगा कि इसका फायदा सबको मिलेगा या फिर केवल कोर्ट के केस वालों को इसका फायदा मिलेगा। तो इस प्रकार के जो यानी कि उत्तर प्रदेश के कर्मचारी उनके लिए फिलहाल गुड न्यूज होने वाली है। तो आपको जल्द मिल सकता है इंक्रीमेंट का फायदा। तो आपकी EPS Pension को लेकर भी इस तरह की छोटी बड़ी ताजा मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अपडेट होने वाली है। वित्त मंत्रालय के द्वारा जल्द तोहफा मिल सकता है। बजट के अंदर आप सभी PENSION धारक है, चाहे केंद्रीय कर्मचारी, राज्य कर्मचारी है, EPS के PENSION धारक है या फिर एरियर आपसे जुड़ा यानी कि जो मुद्दा है एरियर का इससे जुड़ा, तो ये तमाम मुद्दों को लेकर आपको बजट के अंदर भी राहत देखने को मिल सकती है। इस तरह की उम्मीदें की जा रही है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार इस तरह की खबरें देखने को मिली। अधिकारी कोई भी PENSION की बढ़ोतरी को लेकर फैसला जारी नहीं हुआ।